और पंजाब से इस वक्त एक अहम खबर आ रही है, जहां पंजाब के संगरूर में फूड पॉइजनिंग से कई बच्चे बीमार हो गए हैं। संगरूर में मेरिटोरियल स्कूल के बच्चे अचानक बीमार हुए हैं। स्कूल के करीब 40 बच्चों की तबीयत बिगड़ गई है। फिलहाल बच्चों को सिविल अस्पताल में भर्ती कराया जा रहा है और उनका वहां इलाज चल रहा है। घटना की जानकारी मिलते ही सरकार भी एक्शन मोड में नजर आ रही है, क्योंकि शिक्षा मंत्री ने जांच के लिए एक पूरी कमेटी बना दी है। हॉस्टल की कैंटीन का कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल कर दिया गया है। शिक्षा मंत्री ने 24 घंटे के अंदर स्कूल से पूरी रिपोर्ट मांगी है और साफ तौर पर शिक्षा मंत्री ने कहा है कि लापरवाही हुई है और इसके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। तो देखिए, पंजाब के संगरूर से एक बड़ी खबर, जहां फूड पॉइजनिंग से कई बच्चे बीमार हो गए हैं। दरअसल जो मिड डे मील बच्चों को दिया जाता है, ये मेरिटोरियल स्कूल की घटना है। जो मिड डे मील बच्चों को दिया जाता है उसकी वजह से बच्चों में फूड पॉइजनिंग हुई है और लगभग 40 बच्चे मेस का खाना खाकर बीमार पड़े हैं। फिलहाल बच्चों को अस्पताल में भर्ती कराया गया है, वहां उनका इलाज चल रहा है। लेकिन पंजाब सरकार इस पूरे मामले के बाद एक्शन मोड में नजर आ रही है, क्योंकि जो मिड डे मील जो सर्व करती थी फूड, उसका कॉन्ट्रैक्ट जिस भी एजेंसी के पास होगा उसको फिलहाल तुरंत प्रभाव से कैंसिल कर दिया गया है। और साथ ही साथ शिक्षा मंत्री ने एक जांच के लिए कमेटी बना दी है। शिक्षा मंत्री ने भरोसा दिलाया है कि आरोपियों को बख्शा नहीं जाएगा और लापरवाही है उसके खिलाफ कड़ी कार्रवाई की जाएगी।
ਸਾਰੇ ਬੱਚੇ ਠੀਕ ਠਾਕ ਨੇ ਇਸ ਵਕਤ ਤੇ ਮੇਰੀ ਆਹੀ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਵੀ ਘਬਰਾਉਣ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮਾਤਾ ਪਿਤਾ ਨੂੰ ਘਬਰਾਉਣ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ। ਦੂਜੀ ਗੱਲ, ਜਿਹੜਾ ਉੱਥੇ ਦਾ ਕੰਟਰੈਕਟਰ ਹੈ, ਠੇਕੇਦਾਰ ਹੈ, ਜਿਸ ਦੇ ਕੋਲ ਇਸ ਸਕੂਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖਾਣੇ ਦਾ ਠੇਕਾ ਸੀ, ਉਸ ਨੂੰ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕਰ ਲਿਆ ਗਿਆ ਹੈ, ਉਸ ਦਾ ਕੰਟਰੈਕਟ ਕੈਂਸਲ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਹੈ। ਐਸਡੀਐਮ ਦੇ ਲੈਵਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇੱਕ ਇਨਕੁਆਇਰੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਮਾਰਕ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਫੂਡ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਖਾਣੇ ਦੇ, ਰਾਤ ਵਾਲੇ ਖਾਣੇ ਦੇ ਸੈਂਪਲ ਲੈ ਲਏ ਗਏ ਨੇ ਤੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਵੀ ਬਖਸ਼ਿਆ ਨਹੀਂ ਜਾਊਗਾ।
फिलहाल रुकते एक छोटे से ब्रेक के लिए, लेकिन ब्रेक के उस पार भी खबरों का दौर लगातार जारी रहेगा। आप देखते रहिए News24.